वर्सन आ रहा होगा तो मोबाइल में भी कर सकते हैं इंस्टॉल, लेकिन जनरली मोबाइल के लिए मुझे नहीं लगता है कि मोबाइल में आता होगा ये, ठीक है। तो थोड़ा सा लिनक्स का मैं आपको एडवांटेज और इसका हिस्ट्री सब क्या है वो मैं बताना चाह रहा हूँ, ठीक है।
वर्सन आठ सर नहीं समझे सर।
क्या?
वर्सन आठ सर।
क्या बोल रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है।
वर्जन आठ जो आप नहीं बोले मोबाइल में रहेगा तो ये हो सकता है।
हाँ, अगर Fedora का मोबाइल वर्सन डाउनलोड होगा, मतलब बना हुआ होगा तो मोबाइल में भी इंस्टॉल होगा। मोबाइल के कंपेटेबल अगर कोई ऑपरेटिंग सिस्टम होगा तो वो उसमें इंस्टॉल होगा। देखिए, कंपेटेबल और कोई भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम या सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं तो वो पहले ही आपको रिक्वायरमेंट बता देती है कि इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए ये ये रिक्वायरमेंट है। तभी आप, जैसे आप फॉर्म भरते हैं, कोई भी फॉर्म भरते हैं तो वो रिक्वायरमेंट बताता है ना अपना कि एलिजिबिलिटी ये है, ये होगा तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। तो उसी तरह कोई भी सॉफ्टवेयर या ऑपरेटिंग सिस्टम आप इंस्टॉल करेंगे तो उससे पहले वो रिक्वायरमेंट बता देता है, स्पेसिफिकेशन बता देता है कि आपके सिस्टम का ये स्पेसिफिकेशन होना चाहिए, अगर ये होगा तभी आपके कंप्यूटर या डिवाइस में ये सारा चीज़ चलेगा, ठीक है। तो अगर मोबाइल कंपेटेबल, वो आप देख लीजिए कि मोबाइल कंपेटेबल है कि नहीं है, अगर रहेगा तो चलेगा, अगर नहीं रहेगा तो क्या होगा, आपका डिवाइस में वो कंपेटेबल ही नहीं है, नहीं चलेगा। क्लियर है? तो देखिए ये क्या हो, ये आपका जेएनयू जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन था जिसने आपको ये आपका ग्राफिक्स, मतलब ये यूजर फ्रेंडली जो चीज़ है या ग्राफिक्स या आप कह सकते हैं उसको कि एडिटिंग टाइप का जो भी सॉफ्टवेयर ये था वो क्या किया, फ्री में सॉफ्टवेयर बनाना मतलब स्टार्ट किया, ठीक है।
Yes sir.
और जो लिनक्स था वो आपका केवल आपका बूट क्या कहते हैं उसको, बूटिंग टाइप का, ये मतलब कर्नल टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था, वो जीयूआई नहीं था उसमें। तो जेएनयू और लिनक्स मिल के जो ऑपरेटिंग सिस्टम बना, इसीलिए कहीं पे आप लोग देख रहे होंगे तो जेएनयू स्लैश लिनक्स लिखा रहता है कि दोनों मिल के ये ग्राफिक्स और कर्नल लेवल का ऑपरेटिंग सिस्टम तैयार किया, ठीक है। तो ये हम लोग आज पढ़ेंगे history of JNU, what is the free software advantage, help and support, free software software alternative, programming, C plus plus और जीसीसी। तो ये आपका जीसीसी क्या होता है कि जो आपका एक कंपाइलर है, जीसीसी के थ्रू भी आप बिना कोई कंपाइलर डाउनलोड किए ही आप अगर लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम या उससे रिलेटेड कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं तो थ्रू जीसीसी आप सी का प्रोग्राम रन कर सकते हैं।
Installation of Fedora Linux, Fedora आपको बता दिया इंस्टॉलेशन कैसे करना है। ये सारा चीज़ हम लोग आगे जो आपका सिलेबस में है वो ओपन ऑफिस पढ़ना है, जिसमें कि हम लोग वर्ड फाइल, एक्सेल और पीपीटी, ये तीनों चीज़ हम लोग ओपन ऑफिस वाला चीज़ में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो लाइसेंस इसका कॉपीराइट जो है two thousand eight I T public dot in इस पर अवेलेबल है। ये आपका Copyleft का है साइन, जो कि आपको फ्री टू ऑल है, ठीक है। Permission is guaranteed to copy, मतलब इसमें कॉपी करना कर सकते हैं आप, फ्री है। डिस्ट्रीब्यूटेड एंड और modify this document under the term of the JNU free documentation licence, version इतना। And later version published by the Free Software Foundation. ये एक फाउंडेशन बनाया जो कि इंडिया में 2001 में ये फाउंडेशन स्टार्ट हुआ था, फ्री सॉफ्टवेयर वाला, उसी का जेएनयू का ही फाउंडेशन यहाँ पे इंडिया में स्टार्ट हुआ था। With no invariant section, no front cover text and no back cover text. A copy of the license is included in the section entitled JNU free documentation license. ये देखिए, ये जो है आपका जेएनयू का सिंबल है, ठीक है। जेएनयू क्या है, एक तरह का वहाँ का जानवर होता था, उसी का सिंबल बनाया है। और ये जो आपको दिख रहा है बत्तख टाइप का या पिंग इसको बोलते हैं, ये जो है, हाँ
Penguin.
पेंगुइन।
पेग पेगविन, तो ये वाला जो है ये ये आपका लाइनेक्स का सिंबल है, ठीक है।
Sir penguin.
ये दोनों मिलके आपका जेएनयू लाइन, ये वाला, ये जो है ये लाइनेक्स का है सिंबल, ये दोनों मिलके इसको बनाया। तो जनरली जो ऑपरेटिंग सिस्टम है दो तीन टाइप का है, Windows operating system, JNU या स्लैश लिनक्स, ये दोनों मिल के इसको बना, इसीलिए दोनों को हमेशा ये रहता है। और मैक ओएस, ये वाला तो एप्पल का अपना इस पे मोनोपोली है और इसका अपना मोनोपोली है, ये फ्री टू ऑल है, ठीक है। देखिए तो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम आपका लाइनेक्स हो गया, बीएसडी हो गया, सन ओएस हो गया, ये तीन पार्ट यूनिक्स में आया, लाइनेक्स, बीएसडी और सन ओएस। तो ये जो है रिचर्ड सेल स्टेलमैन, ये जो है ये इसका जेएनयू प्रोजेक्ट जो बना था कि फ्री टू ऑल मिलेगा, यही आदमी ये चीज का इनिशिएटर था, यही आदमी फ्री कंसेप्ट लाया, ओपन सोर्स का कंसेप्ट इसी से आया। ये क्या किया, एंड ये जो था software American software freedom activist था, हैकर था एंड सॉफ्टवेयर डेवलपर। ये जो है, ये क्या किया कि एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया जेएनयू। इसका ये मोटिव था कि सबको फ्री में मिलेगा और ये फ्री में मिलेगा तो क्या होगा, सोसाइटी को डेवलपमेंट होगा, सोसाइटी डेवलप करेगा, पढ़ेगा लिखेगा, उसको यूज करेगा। अब क्या है कि अगर मान लीजिए मेरे पास पैसा नहीं है तो मैं ऑपरेटिंग सिस्टम, अगर ये लाइनक्स वाला ऑपरेटिंग सिस्टम का नहीं रहता हमारे पास ऑप्शन, तो क्या होता, पैसा दे के हम ऑपरेटिंग सिस्टम खरीदते। लेकिन क्या है, अगर फ्री में है तो मैं यूज करके पढ़ूंगा तो आगे डेवलपमेंट होगा, तो सोसाइटी का ही डेवलपमेंट होगा। तो ये जो था, यही ये कंसेप्ट को लॉन्च किया। Idea was to create a free Unix like operating system. Started the free software movement in October 1985, set up a free software foundation. ये एक फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन का ये ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया। The concept of copyleft, उससे पहले क्या चल रहा था, कॉपीराइट का कंसेप्ट चल रहा था कि मैंने कुछ बनाया, हम उस पर कॉपीराइट, या जो लास्ट क्लास में या उससे पहले वाला क्लास में मैं जो बता रहा था आप लोग को पेटेंट का, तो पेटेंट एक्चुअली वही है, पेटेंट अगर आप फाइल कर दिए तो वो कॉपीराइट मिल गया आपको उसका, ठीक है। तो ये चीज कॉपी लेफ्ट का ये कंसेप्ट लाया। तो जेएनयू प्रोजेक्ट क्या था, free software mass collaboration project. Project was develop a sufficient body of body of free software to get along without any software that is not a free. मतलब जो भी सॉफ्टवेयर आपका पैसे के लिए, पैसा में मिल रहा है, पेड सॉफ्टवेयर जो है, उसी का अल्टरनेटिव ये फ्री सॉफ्टवेयर बनाना, बनाने के लिए ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया। GNU is a recursive acronym that stand a GNU not Unix, ठीक है। The goal was achieve in 1992। 1985 में स्टार्ट किया था, 1992 में ये इसका गोल जो था कि यूनिक्स बेस्ड एक फ्री सॉफ्टवेयर मैं बनाऊंगा, ऑपरेटिंग सिस्टम बनाऊंगा, वो 1992 में बना दिया। Third party Unix style kernel, kernel based आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम दिया ये लाइनक्स, ठीक है। यही आपका जेएनयू जो है ये अफ्रीकन आपका ये है एनिमल है, इसी का हेड को लेके ये जेएनयू प्रोडक्ट लॉन्च किया था, ठीक है। और लाइनक्स बनाने के लिए आपका ये जो है, ये आदमी लाइनक्स को ये स्टार्ट किया था और बनाया था, ठीक है। In 1991 the Helsinki Linus Torvalds began a project that later become the Linux kernel. The kernel Linux and GNU tools combined. GNU क्या था आपका जो पेड सॉफ्टवेयर था उसी का अल्टरनेटिव GNU में बन रहा था कि जैसे एडिटिंग कोई जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, ये क्या है, पेड है, तो इसका अल्टरनेटिव ओपन ऑफिस बनाया उसने कि जो कि फ्री है, सब कोई डाउनलोड करके यूज कर सकता है। तो ये दोनों मिल के जो ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया उसका नाम रखा जेएनयू स्लैश लाइनक्स। क्लियर है? ठीक ठीक है।
Yes sir.
तो ये आपका free soft फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन, जो इसका संस्था का नाम था वो फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन था।
सर सॉफ्टवेयर सर विदेशी वाले हैं।
इसमें free as a freedom, not free चौक, मतलब ऐसा नहीं कि आप खा के खा के हजम कर लिए, आपको भी कुछ कंट्रीब्यूट करना है इसमें कि जैसे मान लीजिए कुछ डेवलप कर लिए या कुछ उस तरह का डेवलप किए तो वो भी आप फ्री में दूसरे को दीजिए। तो उस तरह का कंसेप्ट लाके ये फाउंडेशन स्टार्ट करके उसका मोटिव वो अचीव किया। ये फ्रीडम्स का वो जो प्रोग्राम था उसका ये कंसेप्ट थोड़ा सा है। The freedom to run the program for any purpose, the freedom to study how the program works and adopt it your needs, मतलब अप, अपने अनुसार से इसको एडॉप्ट करके चेंज कर सकते हैं। The freedom to redistribute copies so you can help your neighbours, मतलब आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है, रीडिस्ट्रीब्यूट भी करना है कि जिससे नाइबर भी आपका जो अगल बगल है उसको भी फायदा हो। The freedom to improve the program and release your improvement to the public, मतलब आप उसको इम्प्रूव कीजिए उस प्रोग्राम को और इम्प्रूवमेंट वाला जो प्रोग्राम है वो पब्लिकली अवेलेबल कीजिए, कि ये नहीं कि आप अपना कॉपी करके आप अपग्रेड किए और अपने पास रख लिए, वैसा नहीं, आप भी इसको पब्लिकली कीजिए, जो कि फ्रीडम का कंसेप्ट वो उसमें फुलफिल होगा। So that the whole community benefits, मतलब कि अगर आप किसी को अपडेट वर्जन दीजिएगा तो क्या होगा, आपको भी कोई अपडेट करके दिया हुआ है, उसी तरह क्या आपको भी कुछ जरूरत होगा तो कुछ अपडेट वाला मिल जाएगा। तो ये सारा कंसेप्ट वो लाया। टेक्निकली क्या था, hundred percent free from virus, faster bug fix, bug मतलब कोई एरर आ रहा है, कुछ अगर प्रॉब्लम आ रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम तो उसको फिक्स कर रहा है, क्योंकि आपने बग वाला मान लीजिए आपके सिस्टम में डाल दिए तो आप वो बग को अगर पब्लिकली बता दिए कि ये बग आ रहा है हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम में, तो बहुत सारा कम्युनिटी में जो भी जुड़ा हुआ है वो क्या करेगा, उस बग को हटाने के लिए कोशिश करेगा और बहुत जल्दी आपका फिक्स हो जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। More secure, The software is free, freely available, can distributed, मतलब आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, no licence fee to use, मतलब लाइसेंस के लिए कोई फ़ी आपको नहीं लगेगा। इसका क्या कम्युनिटी को सपोर्ट होगा, हेल्प होगा, member members world wide to solve your problem, free to cost, Linux user group और पेड सपोर्ट फोकस टू मतलब अगर पेड सपोर्ट आपको चाहिए तो आपके कंप्यूटर्स पे फोकस करके वो काम करेगा। तो इसका ये सारा जो है ये आपका वेबसाइट का नाम है, जिससे कि आप डिस्कस कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और आपका कोड वोड जो है सब कुछ ये सारा वेबसाइट पे उसका मिला मिलेगा। जैसे Linux question dot O R G है, इस पर कुछ आपको प्रॉब्लम आ रहा है लाइनक्स पे तो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, तो जो भी कम्युनिटी इस पे जुड़ा हुआ है वो आपका कम्युनिटी सॉल्व करेगा। ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटर देखिए, मेन डिस्ट्रीब्यूटर जो है इसका डेबियन है, Ubuntu, I T at the rate school, Red Hat Enterprises Linux, Fedora, Cent CentOS, Mandriva, Slackware, Lins Linspire Linspire और भी बहुत सारा है, जो कि विकीपीडिया पे अगर आप लिखी डालिएगा लिस्ट ऑफ लाइनक्स डिस्ट्रीब्यूटर तो बहुत सारा आपका जो मैं इमेज दिखा रहा था वो लाइनक्स डिस्ट्रीब्यूटर का ही इमेज था वो। ठीक है, तो ये जो मैं दिखा रहा था आप लोग को, देखिए ये आपका 2007 तक ही है, और भी जब आप विकीपीडिया पे जाइएगा तो बहुत सारा आपको दिखेगा। ठीक है, तो ये था Motorola mobile generally based on Monta Vista Linux, includes the Razr V eight, Motorola Razr two V eight, ये सारा नोकिया का एन एट वन जीरो, ये लाइनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम था। ये सब जो दिख रहा है, जो एंड्रॉयड है आपका वो भी लाइनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम ही है। पैनासोनिक का था P nine zero one I, Philips इतना, ओपन मोको, तो ये सारा लाइनक्स को ही मॉडिफाई करके बनाया गया। जो लाइनक्स सर्वर के लिए यूज करता है तो आई बी एम, जो Linux on super computer, I B M super computer, Blue Gene L Linux, ये सारा आपका यूज होता था। तो जैसे देखिए ये जो इस साइड में आपका सॉफ्टवेयर दिख रहा है लेफ्ट साइड में, ये आपका क्या है, पेड है। ये सारा सॉफ्टवेयर जो है पेड है अवेलेबल। ठीक है, M S Office, Internet Explorer, Outlook Express, Photoshop, Page Maker, Corel Draw, Win Winamp, Windows Media Player, Nero, ये जो है ये आपको सी डी ड्राइव राइट करने के लिए यूज होता है। थ्री डी मैक्स ये आपका जो कुछ डिजाइन बनाना है थ्री डी, तो उसके लिए Visual Studio, Google Talk, Yahoo Messenger जो भी है उसका कुछ अल्टरनेटिव हम लोग ये सारा इसका कुछ अल्टरनेटिव मैं दिखाया हूँ, जो कि ओपन ऑफिस, ये आप लोग को पढ़ना है, सिलेबस में है ओपन ऑफिस, तो इसके बारे में आप लोग सर्च करके देखिएगा क्या होता है।
फायरफॉक्स ये ब्राउज़र है जो इंटरनेट एक्सप्लोरर इसका है। Thunderbird, GIMP, Scribus, Inkscape, Corel Draw के अपोजिट में इंक स्पेस, ये सब फोटोशॉप टाइप का है, कोरल ड्रॉ और ये सब कुछ इमेज या कुछ फ्लो चार्ट या कोई डायग्राम बना सकते हैं। X M S, M player K three, ये सारा कुछ हम लोग इसका अल्टरनेटिव आप लोग को फ्री सॉफ्टवेयर, मतलब जो भी पेड सॉफ्टवेयर है उसका अल्टरनेटिव हम लोग यहाँ दिखाएं। क्लियर है? अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका ले लीजिए। ये ओपन ऑफिस आप लोग को पढ़ना है, इसको आप लोग थोड़ा सा खोल के देखिएगा, ठीक है। थंडरबर्ड, ये ओपन ऑफिस में देखिए, ओपन ऑफिस में ये सारा चीज़ है, text document, spreadsheet, presentation, drawing, database, template. ये एक्चुअली एम एस ऑफिस का ही अल्टरनेटिव है। एम एस ऑफिस में जितना आप काम कर सकते हैं वो सारा ओपन ऑफिस में भी कर सकते हैं। क्लियर है? ये फायरफॉक्स हो गया, ये जिम्प हो गया, के थ्री पी ये मीडिया प्लेयर है, जे जैम ये भी मीडिया प्लेयर है, थ्री डी ब्लेंडर इसमें डिजाइनिंग का होता है काम, ओपन फिल्म इसमें कुछ आप फिल्म को एडिट, एनिमेट और ये सब कर सकते हैं, वेबकैम चैटिंग, बहुत सारा है। ये आप free software, three D desktop, GNOME, K D K desktop, इसमें आप जो है <clears throat> code लिख के इसको रन करके कुछ इमेज उमेज बना सकते हैं, ठीक है। आईटी स्कूल, ये आपका डिस्ट्रीब्यूटर आ गया, ये बैड विस्ता, लाइनक्स पावरफुल। तो ये था आपका थोड़ा सा लाइनक्स के बारे में और जो फ्री सॉफ्टवेयर था उसके बारे में। कोई दिक्कत है यहाँ तक?
सर अल्टर
सर आवाज़ नहीं आ रहा है सर।
अल्टरनेटिव से बताइए तो।
क्या चीज़
अल्टरनेट
अल्टरनेट मतलब क्या अल्टरनेट?
वहाँ पे जो बताए थे ना फ्री वाला फ्री वाला और पेड वाला अल्टरनेट।
हाँ
फ्री सॉफ्टवेयर अल्टरनेटिव्स लिखा था।
Yes sir.
हाँ, तो उसमें क्या बताऊं, क्या नहीं समझ में आया? कुछ नहीं, ये आपका पेड सर्विस है। लेफ्ट में जो है पेड आपका सॉफ्टवेयर है और ये जो राइट साइड में है ये फ्री का अवेलेबल है, मतलब फ्री में आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं, बस इतना ही है ये, ठीक है। तो अगर कोई सॉफ्टवेयर आपको डेस्कटॉप के लिए डाउनलोड करना है तो उसके लिए एक वेबसाइट है जो कि जहाँ पे आपका सारा चीज़ मिल जाता है जनरली, जो भी अपडेट वाला है, फाइल हिप्पो डॉट कॉम, ठीक है। ये वाला आप लोग खोल के यहाँ पे आपका कैटेगराइज भी किया हुआ है, जैसे ब्राउज़र है तो ब्राउज़र अगर आप खोलिएगा तो यहाँ पे लेटेस्ट जितना भी ब्राउज़र है वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये फ्री नहीं है, इसमें फ्री वाला भी है और पेड वाला दोनों है। मतलब सारा जो भी सॉफ्टवेयर का अपडेट्स होता है, ये फाइल हिप्पो डॉट कॉम ये आपको अपडेट बताता है। इसमें फ्री का भी अवेलेबल है और पेड वाला भी अवेलेबल है। अगर आपको लाइसेंस करना है तो उसके वेबसाइट पे जाके लाइसेंस कर सकते हैं। ठीक है, जैसे ऑफिस एंड न्यूजेज, इसमें जो भी सॉफ्टवेयर का नीड होता है जितना भी तरह का, तो वो आपको बताएगा। नेट स्लो हो गया है तो खुल रहा है ये। ठीक है, कोई भी चीज़ का आप जैसे मान लीजिए आपको फ्री फ्री सॉफ्टवेयर के बारे में ही जानना है तो आप कुछ नहीं, गूगल को याद कीजिए free software list for PC. तो पीसी पे जितना भी आपको फ्री सॉफ्टवेयर है, ये सारा पीसी के लिए फ्री सॉफ्टवेयर है। तो ये सारा चीज़ आप कर सकते हैं, वहाँ से भी देख सकते हैं। ठीक है।